हेलो एवरीवन, फिनस्टॉक्स में आपका स्वागत है, जहां हम बात करते हैं फाइनेंस की, इन्वेस्टिंग की, साथ में बात करते हैं Trading की। अगर आपको stock market के साथ अपडेट रहना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि कोई भी फाइनेंस से लेटेस्ट रिलेटेड वीडियो मिस ना हो। तो चलिए हम लोग आज के जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम वगैरह सब कुछ जान लेते हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं RELIANCE इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में। जी हाँ, अभी जो इसमें न्यूज़ आ रही है वो सारा कुछ कवर करेंगे, क्या इस स्टॉक में चल रहा है, क्यों गिरावट हो रही है, एक एक पॉइंट कवर करेंगे। तो चलिए सीधे nse की वेबसाइट पर लेकर आपको आ जाता हूँ। nse की वेबसाइट पर लेकर के आपको आ चुका हूँ। अगर आज की बात करें तो यहाँ पर लगभग लगभग आपको दिन के दौरान डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। स्टॉक की अगर बात करें तो कल स्टॉक की जो क्लोजिंग प्राइस थी वो लगभग देख सकते हो तेरह सौ बावन के आसपास थी। स्टॉक एक आपको गैप डाउन ओपनिंग तेरह सौ इकतालीस का दिखाता है और बात करें तो अपने प्रीवियस क्लोजिंग को भी टच नहीं कर पाता है, तेरह सौ अड़तालीस के आसपास इसका हाई रहता है। लोवेस्ट लेवल की बात करें तो तेरह सौ इक्कीस तक गिरा हुआ था और क्लोजिंग बेसिस पे बात करें तो प्रोविजनल क्लोजिंग तेईस सौ तीस थी, एग्जैक्ट क्लोजिंग तेईस सौ इकतीस रुपए यहाँ पे थी। अब बात कर रहे हैं यहाँ पे, अगर बात करें ऑर्डर बुक की तो ऑर्डर बुक में आप देख सकते हैं यहाँ पे सेल क्वांटिटी लगी हुई है, यानी एक सेलिंग प्रेशर कल भी हमें देखने को यहाँ पे मिलने के चांसेस बन रहे हैं। अब हम लोग नीचे अगर आएंगे और sales number of shares quantity traded देखें तो बहुत अच्छा वॉल्यूम हुआ यहाँ पे, लगभग इक्यावन लाख वॉल्यूम का Trading हुआ है, जिसमें से तेईस लाख छियालीस हजार शेयर्स की डिलीवरी उठाई है। परसेंटेज में बात करें तो छियालीस परसेंट की डिलीवरी काफी हेल्दी डिलीवरी बन जाती है यहाँ पे। अब हम लोग चलेंगे कुछ और पॉइंट यहाँ पे एनालाइज करेंगे। तो यहाँ पे अगर न्यूज हम लोग देखें यहाँ पे तो RELIANCE INDUSTRIES SHARE GAIN यहाँ पे दिखा रहा है। ये थोड़ी सी पुरानी न्यूज है, बट RELIANCE इंडस्ट्रीज के शेयर्स में यहाँ पे जो सी एल एस ए है ना, उसने ना यहाँ पे एक पॉजिटिव रेटिंग जो है अपग्रेड किया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे C L S A has upgraded Reliance Industries rating buy and raise target price to उनतीस सौ पचपन फ्रॉम अट्ठाईस सौ पचास आफ्टर शार्प फॉल। यानी यहाँ पे जो इन्होंने टारगेट था उनतीस सौ पचपन का टारगेट दिया है, जो इनका पहले टारगेट था अट्ठाईस सौ पचास का, यानी अब शेयर में इन है सी एल एस ए वालों को यहाँ पे एक हमें लाइक बूम्स दिख रहा है, ठीक है। तो ये एक अच्छी बात यहाँ पे निकल के आ रही है इस स्टॉक के बारे में। अब हम लोग चलते हैं अगले न्यूज पे। अगला न्यूज यहाँ जो निकल के आ रहा है वो भी काफी अच्छा है। Reliance Industries share at entry point C L S S S, यानी RELIANCE इंडस्ट्रीज के यहाँ पे कहना है कि जो अभी यहाँ पे एंट्री पॉइंट के लिए काफी एक अच्छी यहाँ पे न्यूज और अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। दूसरी एक और न्यूज थी वो मुझे, मुझे कवर करना है, उसके लिए मैं आपको सीधे टिकर टैब पे लेके आऊंगा और वहां पे हम लोग देखेंगे क्या हमारे लिए न्यूज निकल के आ रहा है। तब तक हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं सीधे स्टॉक के जो है मूवमेंट को, चार्ट को हम लोग यहाँ पे एनालाइज करेंगे। तो चार्ट पे अगर हम लोग देखें तो ये जो मैंने ये वाले यहाँ पे लाइन ड्रॉ किया है, ये एक सपोर्ट लाइन यहाँ पे निकल के आ रही है जो कि तेईस सौ अठारह रुपए है, यानी तेईस सौ अठारह के पास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ रहा है। आप यहाँ पे ये बात आप नोट कर सकते हो, यानी तेईस सौ अठारह के आसपास दिखे तो आप एग्जैक्टली बाइंग ही बाइंग करोगे। मैं बाइंग ही बाइंग करूंगा, आपकी मैं नहीं जानता, मैं आप खुद के बारे में बता रहा हूँ। यहाँ पे मैं बाइंग ही बाइंग करूंगा इकतीस सौ अठारह के आसपास। उसके पहले आपको एक लेवल दिखाना चाहूंगा।
जब इस स्टॉक ने एक बार अपना हाई बनाया था तेईस सौ अठारह के ही आसपास, जो कि पहले इसका रेसिस्टेंस लेवल था, तो वहाँ से ही कई बार जो है अठारह सौ के लेवल पे गया था। वहीं से यार अभी आप देखेंगे अपना ऑल टाइम हाई लगाने के बाद, जो इसका शेयर में ऑल टाइम हाई लगा हुआ है यहाँ पे, ये पॉइंट पे लगभग आप मान के चल सकते हो सत्ताईस सौ रुपए का, तो यहाँ से हाई लगाने के बाद ये दो बार तेईस सौ रुपए को क्लेम कर चुका है। अब यहाँ से जब ये रनिंग दिखाएगा तो इसका टारगेट सीधा यहाँ पे हो जाता है तीन हजार रुपए। यहाँ पे सीधा टारगेट हो जाता है तीन हजार रुपए। उसके पहले इस स्टॉक में टारगेट जो है वो नहीं रुकने वाला है। आपको बहुत बार बाइंग रेटिंग बताई गई है इस स्टॉक में, आप लोगों ने अपॉर्चुनिटी मिस भी की होगी बहुत बार, लेकिन स्टॉक बहुत ही दमदार है। आपको मतलब ऐसा स्टॉक जल्दी मिल नहीं सकता है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात करें, थर्टी टू के प्राइस टू अर्निंग रेशियो मिल रहा है, कोई बुरी बात है नहीं। अब यहाँ पे जो मेन यहाँ पे निकल के आ रही है न्यूज, वो हम देखने वाले हैं। यहाँ पे बिजनेस स्टैंडर्ड की वेबसाइट मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है। Reliance latest buy a Rolls Royce costing thirteen. यहाँ पर RELIANCE INDUSTRIES की अगर बात करें हम लोग तो आप देख सकते हो Reliance Industries headed by India's richest man Mukesh Ambani bought ultra luxury Rolls Royce hatchback costing 3.14 crore. If RTO यहाँ पे इन्होंने अपनी पर्सनल एसेट एक बढ़ाई है रोल्स रॉयस बाई करके। ये उतनी आ, मतलब मार्केट के रिलेटेड उतनी अच्छी न्यूज़ नहीं है, बट आप मान के चल सकते हैं यहाँ पे रिलायंस की एसेट जो है थर्टी थर्टीन करोड़ से बढ़ चुकी है यहाँ पे। अब बात करें यहाँ पे रिलायंस की जो टारगेट है वो आपको पता चल गया उन्नीस सौ उनतीस सौ पचपन के। अब हम आते हैं यहाँ पे एक बार जो है लाइक एक चीज डिस्कस करेंगे। आ, पहले हम लोग फिबोनाची के लेवल्स देख लेते हैं और उसके साथ साथ क्लासिकल पिवट लेवल भी देखेंगे। तो क्लासिकल पिवट लेवल के हिसाब से बताएँ तो रेसिस्टेंस तेईस सौ सतासी रुपए सात पैसे, यानी एग्जैक्टली तेईस सौ सतासी का निकल के आ रहा है। चौबीस सौ इक्कीस का रेसिस्टेंस टू निकल के आ रहा है और चौबीस सौ इकतालीस के यहाँ पर रेसिस्टेंस थ्री निकल के आ रहा है। वहीं हम बात करें सपोर्ट की तो तेईस सौ बत्तीस, तेईस सौ तैंतीस आप मान के चल सकते हो, तेईस सौ बारह का सपोर्ट टू और तेईस सौ बाईस सौ अठहत्तर का यहाँ पर सपोर्ट थ्री, यानी सपोर्ट लाइंस काफी दूर दूर हैं, ठीक है। तो सबसे नियरेस्ट सपोर्ट आप मान के चल सकते हो एक तो तेईस सौ बारह, तेईस सौ बत्तीस का और दूसरा आपको तेईस सौ अठारह का जो मैंने बताया था साइकोलॉजिकल लेवल पे, वो आप मान के चल सकते हो जो लगभग तेईस सौ बारह तक आती है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे फिबोनाची के लेवल्स की, क्योंकि फिबोनाची के लेवल्स बहुत ही नंबर प्ले करते हैं रोल। तो तेईस सौ सतासी, तेईस सौ अठासी यहाँ पे ये एग्जैक्टली लेवल हो जाता है रेसिस्टेंस, चौबीस सौ का लेवल टू हो जाता है are to और चौबीस सौ इक्कीस का आर थ्री यहाँ पे हो जाता है। वहीं पे बात करें हम लोग सपोर्ट की तो तेईस सौ छियालीस का यहाँ पे सपोर्ट वन हो जाता है, तेईस सौ तैंतीस का सपोर्ट टू हो जाता है और तेईस सौ बारह का यहाँ पे सपोर्ट थ्री हो जाता है। तो आप देख सकते हो कितना गैपिंग यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो ये रहे आपको लेवल्स निकल के आ रहे हैं। अब बात कर रहे थे फिर वॉल्यूम हमसे हम क्या सजेस्ट कर रहे हैं, तो वॉल्यूम की अगर बात कर लेंगे हम यहाँ पे तो वॉल्यूम आप देख सकते हो चौवन लाख का वॉल्यूम है जो कि कल से काफी ज्यादा है, यानी वॉल्यूम यहाँ पे बढ़ा हुआ है। और इस स्टॉक में वॉल्यूम बढ़ रहा है, प्राइस थोड़ी थोड़ी जो है वहीं पे कंसोलिडेट कर रही है। अगर आप यहाँ पे एक टाइम फ्रेम पे अगर देखना चाहोगे आप तो लगभग लगभग ये वॉल्यूम यहाँ पे एक कंसोलिडेशन दिखा रहा है और एक ब्रेकआउट की तरफ़ दिख रहा है। क्यों? आप एक मान के चल सकते हो। बात की जो इसका लोज है, लोज लो जो बना हुआ है इस स्टॉक में वो कंसोल मतलब यहीं पे इस यहीं के आसपास, यहीं के आसपास लो बना, यहीं के आसपास लो बना। अब एक बार और हो सकता है यहाँ लो बने या तो यहाँ से एक ब्रेकआउट हमें दिखे। तो यहाँ पे मैक्सिमम चांसेस ब्रेकआउट लेवल्स के बन रहे हैं, तो इससे स्टॉक में आपको बने रहना चाहिए। वहीं पे अगर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात कर ले आपको, या फिर सब कुछ यहाँ पे देखते हुए चले, तो आपको होल्डिंग पैटर्न एक बार दिखाना चाहूँगा जो कि बहुत ही यहाँ पे इंटरेस्टिंग निकल के आने वाला है। होल्डिंग्स आप मान के चल सकते हो लगभग लगभग यहाँ पे एग्जैक्टली अगर बात की जाए तो 50 परसेंट के पास जो है यहाँ पे शेयर्स हो जाता है लाइक ऑनर के पास, RELIANCE INDUSTRIES ग्रुप के पास, ठीक है। म्यूचुअल फंड 4.8 परसेंट एग्जैक्टली एफ की बात करें, डी की तो यहाँ पे 8 परसेंट की, एफ की बात करें 24 परसेंट, पच्चीस परसेंट की होल्डिंग है और रिटेल इन्वेस्टर्स के पास मात्र और मात्र 7.5 परसेंट की, साढ़े सात परसेंट की होल्डिंग है। एफ साढ़े सात परसेंट की होल्डिंग है मात्र किसके पास, रिटेल के पास, जबकि पचास इक्यावन परसेंट के बाद होल्डिंग प्रमोटर ने नहीं रखी है। तो आप देख सकते हो कितनी कम होल्डिंग है जो है रिटेल इन्वेस्टर्स के पास। तो इस स्टॉक में मुझे एक मतलब अच्छा खासा मोमेंटम यहाँ पे दिख रहा है और एंट्री के लिहाजा से भी अगर बात करें तो काफी अच्छा एंट्री पॉइंट हो जाता है। अगर हम लोग कम्युनिटी फोरम का सजेशन यहाँ पे माने, मनी कंट्रोल की वेबसाइट से कम्युनिटी फोरम में मैं आके आपको दिखाऊं तो 69 परसेंट जो है पीपल इसमें इन्वॉल्व होने के लिए कह रहे हैं, छह परसेंट जो है एग्जिट की सलाह दे रहे हैं और बात करें ट्वेंटी फाइव परसेंट, छह परसेंट होल्ड की और बात करें ट्वेंटी फाइव परसेंट सेल, यानी लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट हमें यहाँ पे बाइंग रेटिंग मिल रही है। तो हमें इसे स्टॉक में बाई करना चाहिए। मेरे हिसाब से मैं बाई करने वाला हूं क्योंकि मुझे इस स्टॉक में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दिख रही है। करेक्शन काफी ज्यादा हो चुका है। आरएसआई इंडेक्स की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे तो 37 के आसपास है, लगभग लगभग यहाँ पे एक नॉर्मल से जोन में है, जहाँ ही ज्यादा स्ट्रांग है ना ही ज्यादा वीक है, तो एक नॉर्मल से जोन में। लेकिन अगर 30 से नीचे जाता है और ओवरसोल्ड जोन हो जाता है तो यहाँ से एक रिवर्सल के स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग चांसेस बन जाते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर, सब खैर, आप अपना ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।